गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं काफ़ी सारे advanced english structures जो बहुत ज़्यादा यूज़ में आते हैं डे टू डे लाइफ की कॉन्वर्सेशन में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर आप लोगों ने मेरा ऑनलाइन पेड कोर्स नहीं लिया हुआ है और आप लेना चाहते हैं तो आप persona English application play store से डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पर आपको मेरा सेवेंटी डेज़ का ऑनलाइन कोर्स आपको पेड कोर्स मिलेगा, जिसमें भी कुछ क्लासेस बची हुई है। तो आप उसका डेमो देख लीजिए, अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। और अगर फ्री में सीखना है तो यूट्यूब पर मेरी सीरीज चल रही है spoken english की, आप डे फर्स्ट से सारे वीडियोस देखकर english को अपनी इंप्रूव कर सकते हैं। सो गाइस आज की इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स जो यूज में आते हैं काफ़ी ज़्यादा, जैसे कि जिस तरह से द वे का या यूज़ आपने देखा होगा, उल्टा हम लोग बोलते हैं हिंदी में, लेकिन हमें नहीं पता कैसे यूज़ करना है रेदर का। चलो मान लेते हैं कि परवाह किए बिना और कोई मायने नहीं रखता। सो गाइस सारे सेंटेंसेस मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। लेट्स बिगिन। गाइस अगर हम लोग बात करें हमारा सबसे पहला स्ट्रक्चर जो कि है द वे। देखिए द वे का मतलब क्या होता है? द वे मतलब होता है तरीका। जैसे मैंने कहा तुम्हारा बात करने का तरीका या जिस तरह से तुम बात करते हो। तो सेंटेंस क्या होगा? द वे यू टॉक, है ना। हम नॉर्मली ऐसा बोलते हैं ना कि जिस तरह से तुम बात करते हो, द वे यू टॉक, जिस तरह से तुम हंसते हो, द वे यू लाफ। तो आप देखिए पहले हम नॉर्मल इसको सिंपल वे में समझ रहे हैं, फिर हम सेंटेंसेस देखेंगे कैसे बनेंगे। तो जैसे मान लीजिए मैंने कहा जिस तरह से आप पढ़ाते हो, द वे यू टीच, या फिर जिस तरह से वह पढ़ाती है, द वे शी टीचेस। बाद वाला सेंटेंस आपका कुछ भी हो सकता है, आप इसको पास्ट में भी बना सकते हैं। जैसे मैंने कहा जिस तरह से तुमने उससे बात की, the way you talked to her, the way you talked to her. जिस तरह से तुमने एक्सप्लेन किया, the way you explained, okay, the way you explained. तो आप किसी तरह से भी इसका यूज कर सकते हैं। इसका मीनिंग क्या निकलता है? जिस तरह से, जिस तरह से। चलिए कुछ सेंटेंसेस देखते हैं। जैसे मैंने कहा I don't like the way you argue, जिस तरह से तुम बहस करते हो मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आई डोंट लाइक मुझे पसंद नहीं है, द वे मतलब जिस तरह से या फिर तरीका, तरीका भी हम बोल सकते हैं कि तुम्हारा आर्ग्यू करने का तरीका मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। I don't like the way you argue. आप कोई भी सेंटेंस ले सकते हैं। नेक्स्ट है द वे शी बिहेव्स, मतलब जिस तरह से वो बिहेव करती है, इज लाइक्ड बाय एवरीवन, उसे हर किसी के द्वारा पसंद किया जाता है, मतलब उसका बिहेवियर हर किसी के द्वारा पसंद किया जाता है। पैसिव वॉइस का यहाँ पर सेंटेंस है। तो द वे मतलब जिस तरीके से या फिर उसका जो तरीका है बिहेव करने का, उसे हर कोई पसंद करता है। Everyone likes the way she talks, मतलब जिस तरीके से वह बात करती है। देखिए द वे शी टॉक्स, जिस तरीके से वह बात करती है या फिर उसके बात करने का तरीका हर कोई पसंद करता है। तो हम तरीका भी बोल सकते हैं, तुम्हारे लिखने का तरीका द वे यू राइट, तुम्हारे बोलने का तरीका द वे यू स्पीक, तुम्हारे समझाने का तरीका द वे यू एक्सप्लेन। ठीक है, आप अगर कमेंट्स देखेंगे तो कई सारे स्टूडेंट्स ये वाला स्ट्रक्चर यूज करके भेजते हैं कि ma'am the way you teach is amazing और अदर uh, उसमें सेंटेंसेस होते हैं। ठीक है, तो उसको इस तरह से यूज किया जाता है। गाइस बढ़ते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट स्लाइड पर, जिसका मतलब दिया हुआ है यहाँ पर रेदर और मीनिंग क्या है इसका, उल्टा या फिर बल्कि। अब देखिए आपने ऐसे भी सेंटेंसेस सुने होंगे जिसमें हम ये बोलते हैं कि बल्कि उसने तो मुझे एक्सप्लेन किया, मतलब उसने मुझे डांटा नहीं, उल्टा मुझे एक्सप्लेन किया। जब ऐसे वर्ड्स हिंदी में आते हैं कि नहीं यार उसने तो बल्कि मुझे समझाया या फिर उसने तो बल्कि मेरी मदद करी, उल्टा उसने मेरी हेल्प करी। किसी ने आपसे कहा कि आ, क्या उसने तुम्हें मारा, तो आप बोल रहे नहीं बल्कि उसने तो मेरी मदद करी, उल्टा मारा नहीं, उसने मुझे हेल्प करी, उसने मेरी हेल्प करी। तो जब आपके सेंटेंसेस में उल्टा या फिर बल्कि ऐसे वर्ड्स आते हैं वहां पर आप रेदर का यूज करेंगे। इसके और भी अदर मीनिंग्स होते हैं, हम अभी वहां पर वो नहीं देख रहे, ओनली रेदर का मीनिंग देख रहे हैं उल्टा या बल्कि के सेंस में। जैसे rather he likes to talk in English more, यहाँ पर इसका मीनिंग क्या निकल गया, उल्टा। उल्टा उसे english में बात करना ज्यादा अच्छा लगता है। कोई अगर बोल रहा है कि यार उसको english बोलना पसंद नहीं है, अब आप बता रहे हैं कि यार ऐसा कुछ भी नहीं है बल्कि उसको तो english में बात करना ज्यादा अच्छा लगता है, उल्टा उसे english में बात करना ज्यादा अच्छा लगता है उस सेंस में, तो आप क्या बोलेंगे, रेदर ही टॉक्स या he likes to talk in English more. ठीक है, मतलब उल्टा उसे english में बात करना ज्यादा अच्छा लगता है। Rather I don't like to watch TV, बल्कि मुझे तो टीवी देखना पसंद ही नहीं है। कोई अगर कह रहा है कि आपको टीवी देखना अच्छा लगता है तो मैं बता रही हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है, उल्टा मुझे टीवी देखना पसंद ही नहीं है। Rather I don't like to watch TV, simple सा यहाँ पर हमें रेदर का यूज करना है इसके लिए। Rather I felt good by helping them, बल्कि उनकी मदद करके तो मुझे अच्छा लगा। देखिए आई फेल्ट गुड, फील की सेकेंड फॉर्म है, है ना, फील मतलब महसूस करना, पास्ट में बना है इसलिए हमने फेल्ट का यूज किया। तो बल्कि या उल्टा मुझे उनकी मदद कर कर, बाय हेल्पिंग देम, उनकी मदद करके मुझे अच्छा लगा। तो हमने यहाँ पर रेदर का यूज किया है बल्कि या उल्टा के सेंस में। हम और कुछ सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे उल्टा उसने मेरी मदद करी, रेदर ही हेल्प्ड मी, उल्टा उसने मुझे सब कुछ बता दिया, बल्कि उसने मुझे सब कुछ बता दिया। Rather she told me everything, rather she told me everything. Clear? तो रेदर एक छोटा सा वर्ड है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप डे टू डे लाइफ के सेंटेंसेस बनाते हैं। गाइस आ जाते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट सेंटेंस पर जिसका मतलब दिया हुआ है चलो मान लेते हैं, और स्ट्रक्चर क्या है, लेट्स से दैट. तो देखिए अब डे टू डे लाइफ की कॉन्वर्सेशन में आप ऐसे सेंटेंसेस अक्सर बनाते हैं, जैसे कि चलो मान लेते हैं कि तुम वहां नहीं थे, चलो मान लेते हैं कि तुमने उसकी हेल्प करी, चलो मान लेते हैं कि ऐसा नहीं हुआ, और आगे आपका जो भी सेंटेंस आए वो आ सकता है।
तो देखिए let's say that she was not with you, चलो मान लेते हैं कि वह तुम्हारे साथ नहीं थी, तो फिर तुम्हें कैसे पता चला। इसके बाद में आप जो भी सेंटेंस ऐड करना चाहे वो ऐड कर सकते हैं, लेकिन क्या है, लेट्स से दैट, चलो मान लेते हैं कि she was not with you, वह तुम्हारे साथ नहीं थी। Then how do you know it, फिर तुम्हें यह कैसे पता है, तुम यह कैसे जानते हो, ठीक है। लेट्स से दैट, चलो मान लेते हैं कि you have not done it, तुमने यह नहीं किया है। Let's say that you have not done it, चलो मान लेते हैं कि तुमने यह नहीं किया है, तो फिर किसने किया है, then who has done it, who has done it. यहाँ पर मैंने डॉट डॉट दिया है क्योंकि बाद वाला सेंटेंस आप जैसे भी चाहें बना सकते हैं। आपने एक सेंटेंस बना लिया कि चलो मान लेते हैं कि तुम वहाँ नहीं थे, चलो मान लेते हैं कि तुमने ऐसा नहीं किया है, फिर बाद में आपका जो भी सेंटेंस है वो आप ले सकते हैं। Let's say that nobody was there, चलो मान लेते हैं कि कोई भी वहाँ पर नहीं था, तो फिर उससे, अ, उस काम को किसने किया। तो नॉर्मली आपका जो बाद वाला सेंटेंस है वो कोई भी हो सकता है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि चलो मान लेते हैं के लिए लेट्स से दैट का यूज आपको करना है। जैसे मैंने कहा चलो मान लेते हैं कि तुम सच बोल रहे हो, let's say that you are speaking the truth, let's say that you are speaking the truth. Clear? छोटा सा स्ट्रक्चर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद कर लीजिए। लेट्स से दैट मतलब चलो मान लेते हैं कि। नेक्स्ट है हमारा इरेस्पेक्टिव ऑफ, मतलब होता है कि परवाह किए बिना। ये भी बहुत ज्यादा यूज होता है। जैसे मान लीजिए आपको बोलना हो कि एज की परवाह किए बिना, इरेस्पेक्टिव ऑफ एज, या फिर हम बोल सकते हैं, अ, सिचुएशन की परवाह किए बिना, इरेस्पेक्टिव ऑफ सिचुएशन। अ, या हम ले लेते हैं कि जैसे यहाँ पर दिया हुआ है, अ, जो तुम बोल रहे हो उसकी परवाह किए बिना, irrespective of what you say, irrespective of age, irrespective of caste, caste की परवाह किए बिना, एज की परवाह किए बिना या उम्र की परवाह किए बिना। तो जब हमें ऐसा वर्ड यूज करना हो कि परवाह किए बिना, हम वहां पर इरेस्पेक्टिव ऑफ का यूज करेंगे। ये आप आगे लगा दीजिए, पीछे लगा दीजिए, इट्स अप टू यू। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है he is going to buy it, वह इसे खरीदने वाला है, irrespective of what you say, तुम जो बोलते हो उसकी परवाह किए बिना, मतलब तुम जो बोल रहे हो उसे उसकी कोई परवाह नहीं, उसकी परवाह किए बिना वह इसे खरीदने वाला है। और सेंटेंसेस देखते हैं। The course is open to anyone, या फिर हम एवरीवन कर लेते हैं, मतलब ये जो कोर्स है, अ, सभी के लिए खुला हुआ है, कोई भी इसे ले सकता है, इरेस्पेक्टिव ऑफ एज, एज की परवाह किए बिना, मतलब इसमें एज मैटर नहीं करेगी, इस कोर्स को कोई भी ले सकता है, कोई भी परचेस कर सकता है। Everyone gets the same amount, हर किसी को एक जैसा ही अमाउंट मिलता है, इरेस्पेक्टिव ऑफ कास्ट, कास्ट की परवाह किए बिना, मतलब इसमें कास्ट को नहीं देखा जाता। तो किसी चीज को हम लोग नहीं देखते, अवॉइड करते हैं कि इसमें इसको नहीं लिया जाता, वहां पर हम इरेस्पेक्टिव का यूज करेंगे। जैसे हम लोग बोल सकते हैं इरेस्पेक्टिव ऑफ कंडीशन, कंडीशन की परवाह किए बिना, या फिर इरेस्पेक्टिव ऑफ यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म की परवाह किए बिना। तो कोई भी वर्ड हो सकता है। जब आप बोलना चाह रहे हैं इसके परवाह किए बिना, मतलब ये मैटर नहीं करता, वहां पर हम लोग इरेस्पेक्टिव का यूज करेंगे।
आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट हमारा स्ट्रक्चर दिया हुआ है यहाँ पर रेस्पेक्टिव ऑफ अगेन आ चुका है। अच्छा, स्टार्टिंग में आपने देखा कि सबसे हम, अ, पहले हमने कौन सा लिया हुआ है, द वे, फिर हमने लिया हुआ है रेदर, फिर हमने लिया हुआ है लेट्स से दैट, फिर हमने लिया हुआ है रेस्पेक्टिव ऑफ, और यहाँ पर जो लास्ट वाला है वो है मीन नथिंग टू, मतलब होता है कोई मायने नहीं रखता। अच्छा, इसके स्ट्रक्चर की बात अगर हम लोग करें तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बनेगा, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है subject plus mean nothing to. अब देखिए नथिंग टू के बाद में जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है वो हमें लगा देना है। अब सेंटेंस कैसे बनेंगे, जैसे मान लीजिए मैंने कहा, हिंदी हमें समझ में आ गया, कोई मायने नहीं रखता है ना, कोई मतलब नहीं है। जैसे मैंने कहा कि, आ, उसका, आ, साथ, उसका साथ मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता। Her company means nothing to me, her company means nothing to me, मतलब उसकी जो कंपनी है, उसका जो साथ है वो मेरे लिए कोई भी, अ, मैटर नहीं करता, बिल्कुल मायने नहीं रखता। हम ऐसे भी बोल सकते हैं you mean nothing to me, मतलब तुम मेरे लिए कोई मायने नहीं रखते, तुम मेरे लिए किसी मतलब के नहीं हो, तो you mean nothing to me. हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि हिज रिलेशनशिप या फिर this relationship means nothing to me, मतलब ये वाला जो रिलेशनशिप है मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता, ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं है। बोल सकते हैं या फिर हम ऐसे भी कि his condition, his situation means nothing to me या his problem means nothing to me, उसकी समस्या मेरे लिए कोई मायने नहीं रखती। तो सेंटेंस क्या बना, his problem, his problem means nothing to me. या मीन्स भी हो सकता है अगर आपका सेंटेंस जो है वो क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ में आपको क्या लगा देना है, मीन्स का यूज कर लेना है। तो his problem means nothing to me या फिर his company means nothing to me, मतलब उसका साथ, उसका, आ, बोल सकते हैं प्रॉब्लम मेरे लिए कोई भी मायने नहीं रखता, ठीक है। सो गाइस ये लास्ट वाला स्ट्रक्चर ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज में आता है, जिसका मतलब है कोई मायने नहीं रखता, किसी मतलब का नहीं है, mean nothing to, clear. So guys ये छोटे छोटे से स्ट्रक्चर्स है, हम इनकी अगर डेली प्रैक्टिस करें, आप अगर हर स्ट्रक्चर में टेन सेंटेंसेस बोलकर बनाएं हिंदी इंग्लिश दोनों, तो ये ऑटोमेटिकली आपकी टंग पर आएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कब इसे यूज़ करने लगे हैं। But the thing that we need to do is practice, practice and only practice. हमें प्रैक्टिस की ही ज़रूरत है। प्रैक्टिस कैसे? बोल बोल कर। हमें लिखना नहीं है, हमें सिर्फ पढ़ना नहीं है, हमें बोलेंगे, जब बोलकर प्रैक्टिस करेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर होगी, ये सेंटेंसेस हमारी टंग पर आ जाएंगे। आई होप गाइस ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर तो बनता है। मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care.